बजाज ने लंबे वक्त पहले अपनी कॉड्री साइकल क्यूट को लॉंच करा था और कई सालों के इंतजार के बाद इस गाड़ी को ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री से नीजे इस्तिमाल की मन्जूरी भी मिल गई है तो आज हम आपको इस गाड़ी के बारे में बताने वाले है पर हम आगे बढ़े प्लीज आप हमारे चैनल एंजे हिंदी को सब्सक्राइब करके बैल का इकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो मिस न करें बजाज का कहना है कि ये गाड़ी ना केवल सस्ती होगी बलकि ये ग्रीन भी होगी साथ ही ये गाड़ी मारकेट में मौजूद दूसरी गाड़ीों के मुकाबले 37 प्रतिशत हलकी भी है जिसके कारण इस गाड़ी में फ्यूल बच्चता है इसकी कीमत भी टाटा नैनो से कम ही है इसलिए ये ग्राहकों को नैनो की याद दिला सकती है यहां हम ये जरूर बता दे की कॉड्री साइकल भारत में एक नया सेग्मेंट है जो की सेग्मेंट में अकेला ही है कमपनी इस गाड़ी को एक लाग पचास हजार से दो लाग रुपे के बीच लॉंच कर सकती है इस गाड़ी में 216.6cc का इंजन दिया गया है जिससे गाड़ी को शहर में 50 किलो मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चला सकते हैं और हाइवे पर यही रफ्तार 60 किलो मीटर प्रति घंटा हो सकती है इसलिए आप इसे किसी भी एक्सप्रेस वे पर बिंदास चला सकते हैं बात करें एवरेज की तो पेट्रोल वेरियंट से आपको 35 और CNG से 45 का एवरेज मिल सकता है अब आप बताईए इस गाड़ी को आप खरीदना चाहेंगे की नहीं और हमारे वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिए धन्यवाद